हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो गाइस आज के वीडियो में बात करेंगे तीन ऐसी चीजों के बारे में, ट्रस्ट मी आपको आज के बाद कभी भी ये तीन चीजों को फॉलो करेंगे, तीन रूल को फॉलो करेंगे, कभी भी आपको Crypto के अंदर नुकसान नहीं होगा। 2015 से हूं मैं Crypto के अंदर और अगर आपको बोलूं आज तक कोई भी कॉइन मैंने किसी नुकसान में नहीं भेजा है, भले ही फायदा ना हुआ हो पर हाँ नुकसान में जो है कभी कोई कॉइन नहीं भेजा है। तो क्या है वो फॉलो करेंगे, डेफिनेटली मैं आपको बोलता हूं कभी भी नुकसान नहीं होगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले टेलीग्राम पे अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन कर लेगा, जहां से सारे अपडेट्स मेरे मिल सकेंगे आपको। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है क्योंकि स्कैमर्स ने भी चैनल ऐसे बनाए हैं, किसी स्कैमर के चैनल में ऐड हो गए तो आपके साथ कुछ स्कैम हो सकता है। ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे भी अगर ज्वाइन करना है, सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। रूल क्या है बाद में आएंगे, पर पहले कुछ चीजों को समझते हैं। यहाँ पे bitcoin के बारे में हम लोग बात करते हैं तो कई लोग चीजों में bitcoin का एग्जाम्पल देते हैं। अगर आप देखेंगे bitcoin साठ हजार, ये अगर मैं चार्ट के अकॉर्डिंग देखूं तो ये जो भी मुझे नंबर यहाँ पे दिखा रहा है, मैं ज़्यादा उसमें डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये तीन, तीन दिसंबर के करीब आपको छप्पन हजार, fifty six thousand five twenty four में कुछ दिखा रहा है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि दिसंबर 2021, क्या दिसंबर 2021 यहां से आ गई थी? अक्टूबर 2013 से लेके यहां तक पहुंचने में टाइम लगा हमें। क्या इस बीच bitcoin हमेशा ऊपर रहा? नहीं। आप देखेंगे bitcoin का प्राइस बढ़ा, प्राइस बढ़ा सोलह, दो हज़ार सोलह की बात मैं कर रहा हूं, दिसंबर की प्राइस बढ़ा बढ़ा बढ़ा। यहां पे अगर आप देखेंगे दिसंबर 2017 पे प्राइस बढ़ा, फिर नीचे आया, फिर बढ़ा, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर बढ़ा, और बढ़ने के बाद कहां आया, फिर बढ़ा, फिर नीचे आया। इथीरियम का प्राइस अगर आप देखेंगे क्या हुआ, मैं खाली दो कॉइन में बता रहा हूं आपको, बाकियों में नहीं जा रहा हूं। प्राइस बढ़ा बढ़ा, ऊपर गया, नीचे आया, फिर यहां से ऊपर गया। अब आप मुझे बोलेंगे कि ये क्या बता रहा हूं मैं आपको कि ये तो आपको भी पता ही है, तो सबको पता है। कुछ चीजें हम लोग पहले फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं। क्या प्राइस सीधा ऊपर चला गया? क्या प्राइस कभी नीचे नहीं आया? आया। इसका प्राइस, bitcoin का प्राइस ऊपर जाने के बाद नीचे आया? बिल्कुल आया। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। अगर आप किसी जमीन में कोई जगह लेते हैं, उस पर इन्वेस्ट करते हैं, लेट्स से मैंने एक जमीन खरीदी दस लाख रुपए की, क्या रोज रोज जाके ब्रोकर के पास जाते हैं, यार दस लाख की मैंने जमीन खरीदी थी भाई एक बात बताओ, एक दिन बाद जाके भाई इसका रेट कितना हो गया? ब्रोकर ने बोला जी अभी भी इसका रेट दस लाख है। अरे यार शिट, इसका रेट तो दस लाख ही आज। दूसरे दिन फिर चले गए ब्रोकर के पास, भाई ये जमीन बेचूं कितने का मिलेगा? उसने बोला जी दस लाख से कम मिलेगा। शिट यार मुझे तो नुकसान हो गया। क्या ये करते हैं आप? या फिर आप ये करते हैं जमीन खरीद के भूल गए, पांच साल बाद जाते हैं, यार जो मैंने जमीन खरीदी थी उसका क्या रेट चल रहा होगा? आंसर मिलता है जी दस लाख की आपने, एग्जाम्पल हमारा चल रहा है यहाँ पे, दस लाख की जमीन आपने ली थी जी उसका रेट तो अभी बीस लाख रुपए हो गया। आपने बोला चलो ठीक है कोई बात नहीं, दस साल बाद गए, जमीन जी दस लाख की ली थी, क्या रेट हो गया? एक करोड़ हो गया। मैं यहाँ आप बोलेंगे यार एक करोड़ तो रेट ही नहीं होता, दिल्ली में बैठा हुआ हूं मैं, एनसीआर में, मैं यहाँ पे बोलूं तो इस हिसाब से प्राइस बढ़ता है। इन शॉर्ट आपको समझाना ये चाह रहा हूं कि क्या एक एक दो दो दिन बाद जाके प्राइस देखते हो? नहीं देखते। तो Crypto में आप लोग ये चीज क्यों समझते हो? समझाना आपको ये चाह रहा हूं यहां पे कि पहला रूल जो है वो है पेशेंस। पेशेंस रखना जरूरी है। अगर आपको कोई कॉइन रेकमेंड करता है, मैं करता हूं या कोई भी करता है, ये नहीं है कि कॉइन खरीदा और आप सोचो आप करोड़पति बन जाओगे लेते ही। भाई अगर ऐसा होता ना तो दुनिया में हर एक आदमी करोड़पति होता। जो भी आज Crypto में आया वो दुनिया दुनिया जो है हिला देता ऊपर, ऐसा होता नहीं है रियलिटी में। पेशेंस रखना बहुत जरूरी है। अब आप मुझे बताओ, जिन लोगों ने यहां पे Crypto को बेच, ये bitcoin को बेच दिया होगा, क्या रेट था इसका? तीन हजार, three thousand six hundred eighty nine था यहां पे इसका रेट। जिन्होंने यहां बेच दिया होगा ये सोच के कि bitcoin तो बेकार है, नुकसान आ रहा है, वो सोचो यहां पे आने के बाद उसके बारे में क्या सोच रहे होंगे। क्या ऊपर आने के बाद नीचे नहीं आया? पर जिसने उस पंप के बाद भी नीचे आने पे पैनिक नहीं किया था, परेशान नहीं हुआ था, वही असली हकदार है जब bitcoin यहां पहुंचा खुश होने का। वो नहीं है जिसने यहां पे बेच दिया था। क्यों? क्योंकि टिके रहे। मैंने जब आप लोगों को मैं बताता हूं, मैंने फर्स्ट टाइम bitcoin में इन्वेस्ट किया था 2015 में। 15 के बाद मैंने यहां तक तो bitcoin का प्राइस ही नहीं देखा 18 तक। क्यों? लेके छोड़ दिया। फिर एक बार जब धीरे धीरे पता चला कि यार प्राइस तो बढ़ रहा है, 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 आज मैं खुश हूं। क्यों? क्योंकि 15 में लिया था। पर अगर मैं ये सोच के यहां बेच देता कि यार अब तो प्राइस गिर रहा है, मैं तो बेवकूफ बन गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया, तो भाई फिर तो नुकसान हो गया ना। तो पहला रूल ये है आपको ये पूरी की पूरी बात बताने के पीछे का, पेशेंस रखो। अगर एक कॉइन लिया है या तो लो मत, और गलती से भी वो जना मैं मानता हूं Crypto में ना आए जो पैनिक हो जाता है चीजों से, जो डर जाता है किसी से। भाई यहां तो कॉइन यहां से यहां आ जाता है, आप समझो। यहां पे अगर आप देखोगे जब था, ये देखो आप सिक्सटी थाउजेंड से सीधा नीचे आ जाता है। सोचो इस पैनिक में क्या होगा आपका। यहां तो ये न्यूज भी आ सकती है कि कंट्री ने Crypto को हटा दिया, चाइना ने क्या करा था, इस तरीके की न्यूज भी आती है। तो भाई वो Crypto में ना आए पहली चीज, जो डरा रहता है, जो पैनिक में रहता है, क्योंकि पैनिक में आओगे ना गलत डिसीजन लोगे। पीछे देखा था इंडिया न्यूज चैनल ने क्या करा, लोगों ने बेच के वजीर एक्स पे बेच दिया, अब रो रहे हैं या नुकसान में बेच दिया। पैनिक में कभी भी मत आना, कभी भी अगर Crypto के अंदर हो, क्योंकि यहां पे एक एक दिन में जो है न्यूज कहीं की कहीं बदल जाती है। तो पैनिक में ना आना है, रूल नंबर वन। दूसरा रूल नंबर वो ये है कि भाई रिसर्च करना सीखो, और अगर रिसर्च नहीं करनी है तो फिर जिस पे ट्रस्ट कर रहे हो उस पे ट्रस्ट करो। क्या बता रहा हूं आपको, लेट्स से मैं एक आपको कॉइन रेकमेंड करता हूं, मैं या कोई भी रेकमेंड करता है, तो अगर आप मेरी रिकमेंडेशन से वो कॉइन बाय कर रहे हो तो फिर मेरे पे भरोसा रखो।
मैं खाली मेरी बात यहां पे नहीं कर रहा हूं, मैं सबकी बात कर रहा हूं कि अगर किसी के बोलने पे कॉइन ले रहे हो तो फिर भरोसा रखो, और अगर भरोसा नहीं करना तो अपनी रिसर्च करो। जो इन दोनों को नहीं करेगा ना, जो बीच में रहेगा ना तो अपनी रिसर्च करेगा, सुनने के बाद कॉइन ले लेगा, और जब नीचे हो जाता है प्राइस तो फिर पैनिक हो जाता है। तो ये जो पैनिक है ना, ये पैनिक में यहां पे नहीं आना है। और अगर भरोसा करा है किसी पे तो उस पर फिर भरोसा करो। और एक एक दिन में ये मत आप बोलो कि यार आपने रेकमेंड किया था ये कॉइन, ये कॉइन का प्राइस तो नीचे चला गया, अब क्या होगा, हमारा प्राइस डूब जाएगा। भाई ऐसे प्राइस ना डूबेगा नहीं आपका। अब या तो फालतू के कॉइन में इन्वेस्ट मत करो, मीम कॉइन का ट्रेंड बहुत ज्यादा चल रहा है। अब हो सकता है आज से दो साल बाद वो और आपका मीम कॉइन रहे ना, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन रहा है टिकेगा। सबसे ज्यादा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन कौन, कौन सा है? पहले नंबर पे bitcoin है, दूसरे नंबर पे इथीरियम है। उसके बाद के जो कॉइन है चल रहे हैं वो अच्छे हैं, पर आपको समझना पड़ेगा कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कौन सा। पर अगर एक मीम कॉइन ले लिया, मैं नाम किसी का यहाँ पे नहीं ले रहा हूं क्योंकि हमारा वीडियो ये उस बारे में नहीं है, तो नाम पे किसी कॉइन के नहीं जाएंगे। लेट्स से एक एक्स आपने मीम कॉइन ले लिया, क्या आज से पहले कभी कोई मीम कॉइन नहीं आए? हर साल आते हैं और उस साल दो साल बाद खत्म भी हो जाते हैं। तो या तो लो अपना प्रॉफिट बुक कर लो। दो तरीके के देखिए लोग होते हैं मार्केट के अंदर, एक वो होते हैं जो लॉन्ग रन पे चल रहे होते हैं, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि आपने एक जमीन खरीदी, इंतजार किया, भाई एक टाइम बीन के बाद मैं जाऊंगा और इसको बेचूंगा। अब एक कौन है, खरीदा, रोज पैनिक, अरे यार थोड़ा सा ऊपर बढ़ जाए ले बेच दूं, थोड़ा सा ऊपर बढ़ जाएगा इसको बेच दूंगा, फायदा हो जाएगा, अरे यार मेरे को नुकसान हो जाएगा, क्या हो जाएगा। अब ये उसी के साथ होता है जो रिसर्च अपनी नहीं करता। जिसने रिसर्च करी है ना उसको पता है ये एक्स कॉइन है, ये कॉइन जो है बढ़िया है भाई, फंडामेंटल, ये कहीं नहीं जाएगा। उसे पता है उसका फाउंडर कौन है, उसने रिसर्च करी है उसके फाउंडर के बैकग्राउंड के बारे में, तो वो डरेगा नहीं। वो दूसरा वाला जना जो है यहाँ पे डर जाता है। तो भाई एक अपनी रिसर्च करो। अब रिसर्च में भी कई लोग क्या बोलते हैं कि मैं एक आपको एक्स कॉइन देता हूं, आप क्या बोलते हो, अरे जी आपने तो हमें ये कॉइन को सजेस्ट किया है ना, हम तो आपकी रिसर्च पे भरोसा करेंगे। अब आपको एक बात समझो, मेरे लिए वो कॉइन को खरीदने का एग्जाम्पल है, अगेन इसको कोई गलत सेंस में मत लेना, मेरे लिए मानना है कि भाई सौ डॉलर का अगर मैं कोई कॉइन खरीद लेता हूं कोई बात नहीं, पड़ा रहेगा, नहीं भी फायदा होगा कोई बात नहीं, बाद में देखा जाएगा उसका। अब हो सकता है सौ डॉलर किसी और के लिए बहुत बड़ा नंबर हो ना, तो अब आपको समझना पड़ेगा कि मेरी रिसर्च और आपकी रिसर्च में यहां पे अंतर हो जाता है। हाँ बात सुनो, सबके बारे में बोल रहा हूं मैं, यूट्यूब पे जिसके भी वीडियोस आप प्रेफर करते हो उसका भी देखते हो, वहां पे भी बोल रहा हूं मैं आपको, देखो वीडियो, समझो उस चीज को, या तो भरोसा करो, और भरोसा करो तो फिर छोड़ दो, फिर उसके भरोसे चलो आप यहाँ पे। तो ये कुछ चीजें हैं जिनका ध्यान रखना। तीसरा रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो रूल ये है कि भैया रूल नंबर वन और रूल नंबर टू को फॉलो करो, बस ये दो ही रूल है। एक तो पैनिक नहीं होना है, अपनी रिसर्च करनी है, और रिसर्च नहीं करनी तो जिसकी ने रिसर्च करी है उसकी रिसर्च पे भरोसा करो। यहाँ पे ये दो चीजें हैं, ट्रस्ट मी, दोनों को फॉलो करोगे आप, नुकसान जो है नहीं होगा। आज नहीं तो कल जिस पे प्राइस पे आपका कॉइन है वहां तक आई जाएगा। अगर भरोसा ना हो तो आप हिस्ट्री जो है पीछे देख लो। अगर आप देखोगे हिस्ट्री, bitcoin को उठाया मैंने खाली और इथीरियम को उठाया मैंने, यहां से अगर आप देखोगे एक डॉलर का था 2015 में, 2015 के अंदर। अब आप सोचो कि मुझे वो टाइम पे जब मैंने बीटीसी खरीदा था, मुझे इथेरियम के बारे में पता चला था, बहुत अच्छा कॉइन है, पर लगा था कि नया नया आया है, कुछ ज़्यादा पता नहीं है। पर आप समझो जिसने वो एक डॉलर पे वहां से उठा लिया होगा वो आज यहाँ पे इथेरियम को लेके क्या मजे करता होगा। जिसने वो टाइम पे हजार इथेरियम निकाल लिए होंगे हजार डॉलर खर्च करके, अब आप सोचो वो यहाँ पे क्या होगा। और वो कॉइन जो आने वाले टाइम में दस हजार डॉलर पे भी जाने वाला है, जाएगा बहुत इजीली, जल्दी जल्दी जाएगा आपका दस हजार तक भी। दस हजार छोड़िए, अभी तो फिलहाल एक लाख डॉलर पे जाने की बात हो रही है इथेरियम की, बहुत ही जल्दी, बहुत जल्दी मतलब पाँच दस साल के अंदर। चलिए इथेरियम को भी हटाते हैं यहाँ से। तो ये दो रूल हैं जिन्हें आप फॉलो करना, और तीसरा रूल ये है कि जो ऊपर के दो रूल हैं उन्हें आपको ध्यान रखना है। ट्रस्ट मी गाइज, 2015 से हूं मैं यहाँ पे, और अगर आप शेयर मार्केट की बात करेंगे तो वो मैं करीब करीब ग्यारह, 2011 से हूं मैं वहाँ पे, ग्यारह बारह से, दस साल से वहाँ पे हूँ और करीब सात साल से यहाँ पे हूँ। तो ट्रस्ट मी, ये दो चीज़ें याद रखिएगा ट्रेडिंग में, चाहे Crypto के बारे में बात हो रही है, चाहे शेयर मार्केट के बारे में बात हो रही है, ये दो चीज़ों को मानेंगे, चलेंगे, लॉन्ग रन पे, लंबे रन पे जो है आपको जो है नुकसान यहाँ पे नहीं होगा। मैं मीम कॉइन की बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, उससे वीडियो नहीं है हमारा, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन जो है उसके रिलेटेड वीडियो। तो ये दो रूल को बस फॉलो करेंगे आप तो डेफिनेटली लॉन्ग रन पे जो आपको अच्छा फायदा यहाँ पे होगा। तो ये था गाइस एक वीडियो आप लोगों को बताने के लिए, इट्स एजुकेशनल वीडियो, आप लोगों को खाली ये बताने के लिए कि भाई जो पैनिक है वो हर टाइम पे आप ना करें तो बहुत अच्छा रहेगा। आपका क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है कि जो मैं बोल रहा हूँ सही है गलत है, जरूर एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जहां से मुझे भी पता चले कि जो मैं बताना चाहता हूँ कितना जो है आप लोगों को वो चीज़ समझ में आ रही है। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सारे अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का जो चैनल है उसे जरूर ज्वाइन करके रखिएगा, जहां से सारे मेरे अपडेट्स आपको रेगुलर फटाफट जो है मिल सके। Thank you friends.